Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं UP Lekhpal के लिए ग्रामीण परिवेश एवं विकास के 1500+ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को। फ्रेंड्स, इस लेक्चर सीरीज़ के जरिए जितनी भी मार्केट में किताबें हैं ग्रामीण परिवेश की, हम सबको सॉल्व कराने वाले हैं। तो आज हम इसका डिस्कस करेंगे पार्ट नंबर 14 और आज से हम स्टार्ट करेंगे exampur की बुक को। अभी तक हम दो बुक को ख़त्म कर चुके हैं, अब ये तीसरी बुक है जो हमने स्टार्ट की है। और आप सब जानते हैं यूपी ट्रिपल एस सी का पैट का रिजल्ट आ चुका है। आप लोगों ने अगर नहीं देखा है, जिसका वेबसाइट पर लोड ज़्यादातर नहीं देख पाया था, अब वेबसाइट प्रॉपरली वर्क कर रही है, आप जाकर देख सकते हैं। रही बात कट ऑफ की, तो वो आप नोटिफिकेशन पर डिपेंड रहेगा कि कितने परसेंटेज वालों को वो एग्ज़ाम में बिठाएंगे। तो फिलहाल हम अपने उस क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन की जो हमारी तैयारी चल रही है, इसमें हमें बिल्कुल ढील नहीं डालना है, क्योंकि एग्ज़ाम जल्द से जल्द होगा, क्योंकि रिजल्ट भी जल्दी आ गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दूं, आज मैंने क्वेश्चन खुद टाइप नहीं किए हैं, मतलब बुक के डायरेक्ट क्वेश्चन ले लिए हैं। तो क्योंकि टाइप करने में थोड़ा टाइम लगता है, इस वजह से मैंने आज टाइप नहीं किए हैं। और अगर मैं इस तरह से आपको क्वेश्चन दूंगा तो आपको जल्दी जल्दी वीडियो दे सकता हूं। आप लोग आप लोग बता दें कमेंट करके मुझे, अगर इस तरह से क्वेश्चन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं इस तरह से दे सकता हूँ, वरना मैं टाइप कर सकता हूँ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? फ्रेंड्स, ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस में मिलता है? ऋग्वेद में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। और ग्राम शब्द का कुल कितनी बार उल्लेख हुआ है इसमें? तेरह बार। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, तेरह बार आया है ऋग्वेद में, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, यदि पंचायत को भंग किया जाता है तो पुनः निर्वाचन करने के निर्वाचन कितने समय के अंदर होना चाहिए? फ्रेंड्स, किसी भी वजह से अगर जो ग्राम पंचायत का प्रमुख होता है यानी प्रधान होता है, या तो उसकी मृत्यु हो जाती है या किसी और वजह से पंचायत भंग हो जाती है, तो उसका निर्वाचन यानी कि उसका दोबारा चुनाव कितने दिन में करा लेना चाहिए? तो छः माह के अंदर करा लेना चाहिए। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, छः माह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत पंचायत में महिलाओं के एक बटा तीन या तैंतीस परसेंट सीट आरक्षित किया गया है? तो कौन से संविधान संशोधन में ये बात कही गई है? तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? फ्रेंड्स, विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? बलवंत राय मेहता ने। तो इन्होंने इन्होंने जो समिति, बलवंत राय मेहता समिति कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। इन्होंने तीन स्तरीय पंचायत पंचायती व्यवस्था की सिफारिश भी की थी, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है। तो भारत में महिलाओं के लिए किस चुनाव में स्थान आरक्षित किया गया है? तो पंचायती राज संस्थानों में कुल एक बटा तीन यानी तैंतीस परसेंट का आरक्षण है, आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे।
तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वस्तुकार यानी कि शिल्पकार किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? बलवंत राय मेहता को। तो बलवंत राय यानी कि बी आर मेहता. तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज किस सूची का विषय है? तो पंचायती राज किस सूची का विषय है? राज्य सूची का विषय है। राज्य चाहे तो पंचायती राज को रख सकता है और ना चाहे तो नहीं रख सकता। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये पूरी तरह से राज्य पर डिपेंड होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम सभा का अभिप्राय है। तो ग्राम सभा किसे कहते हैं? तो ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र का निर्वाचक नामावली में पंजीकृत लोग, यानी जिन लोगों का वोटर लिस्ट में नाम होता है उसी को हम क्या कहते हैं? ग्राम सभा। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, राज्य वित्त आयोग है। तो राज्य वित्त आयोग क्या है आपको बताना, ये एक संवैधानिक संस्था है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। आर्टिकल 243 आई में इसके बारे में दिया गया है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है? तो किसे माना जाता है? लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड रिपन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? फ्रेंड्स किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? अनुच्छेद 243 आई के। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप इसे ध्यान रखें। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, आप इसको ज़रूर ध्यान रखें। और फ्रेंड्स एक आर्टिकल और है दिया गया है अनुच्छेद 243 का, तो इसमें किसके बारे में दिया गया है? जो राज्य का निर्वाचन आयोग उसके बारे में बात कही है अनुच्छेद 243 का में, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और 243 सी में किसके बारे में दिया गया है? तो जो ग्राम पंचायत की संरचना के बारे में बात कही है किसमें? 243 सी में। बात करते हैं अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एच में, तो इसमें जो पंचायत कर अध्यारोपित कर सकती है इस आर्टिकल के अंतर्गत, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज में अशोक मेहता समिति ने कितने स्तरीय पंचायतों की सिफारिश की थी? तो कितने स्तरीय इन्होंने पंचायत समिति की स्तर की सिफारिश की थी? द्विस्तरीय। तो इस समिति की स्थापना कब की गई थी? 1977 में। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचायती राज व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया था? तो कौन सा किया गया था? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नगर पालिकाओं की नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित करने का प्रावधान है? तो कितनी? कुल सीटों का एक बटा तीन, यानी कि तैंतीस परसेंट। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान में पंचायतों को एवं नगरपालिकाओं के संबंध में किस वर्ष प्रावधान किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायत, ग्राम पंचायतों के बारे में कहा गया था और चौहत्तरवें संशोधन में नगर पालिकाओं के बारे में, मतलब इसका ये संविधान संशोधन किया गया था। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था? तो कौन से संशोधन के पर किया गया था? चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। और तिहत्तर में ग्राम पंचायतों के बारे में संशोधन किया गया था, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस समिति ने चार स्तरीय पंचायत व्यवस्था का सुझाव दिया था? तो किसने दिया था? जी बी के राव समिति ने। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये कब थी आई थी? उन्नीस सौ पिचासी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायतों का निर्वाचन कौन कराता है? तो पंचायतों का निर्वाचन कौन कराता है? राज्य निर्वाचन आयोग। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये दो सौ तैंतालीस के, के अंतर्गत आता है, आप इसको भी ध्यान रखें। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के नागौर जिले में सर्वप्रथम कब पंचायती राज का शुभारंभ किया था? तो इजी क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, ग्राम पंचायत अध्यक्ष अथवा सदस्य चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए? इक्कीस वर्ष। और वोट मतलब मतदान करने के लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए? अठारह वर्ष, आपको पता ही होगा। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है? तो पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? दोस्तों सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में। तो ये अमेरिका की मदद से शुरू किया गया था और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? देश की आर्थिक विकास के लिए जनता की भागीदारी को मजबूत करना। तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे, यानी उसका उनके अंदर रुचि पैदा करना। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों के राज्यों को ग्राम पंचायत गठित करने के निर्देश दिए गए हैं? तो किसमें दिए गए हैं? अनुच्छेद चालीस के तहत। तो इसे ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। इसमें ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है, पूरी तरीके से राज्य पर डिपेंड रहता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब किया गया था? तो बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। और ये त्रिस्तरीय समिति थी, आप इसको ध्यान रखना है, ये त्रिस्तरीय समिति थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस संविधान संशोधन के तहत अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों के लिए पंचायत में आरक्षण संबंधी प्रावधान समाप्त कर दिया गया है? तो ऐसा वहाँ क्यों किया गया? उन्होंने देखा कि वहाँ पर कोई भी अनुसूचित जाति के लोग नहीं है, तो इस वजह से ये आरक्षण खत्म कर दिया है। कहाँ पर, किस संविधान के तहत कर दिया गया ये? तिरासीवीं संविधान संशोधन के तहत। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनुसूची 11 के तहत पंचायतों के कार्य क्षेत्र में आने वाले कुल कितने विषय दिए गए हैं? तो कुल कितने विषय दिए गए हैं? उनतीस विषय। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, योजना आयोग की सिफारिश पर जी बी के राव समिति का गठन कब किया गया था? तो इस समिति का गठन फ्रेंड्स कब किया गया था? उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। इस समिति का मेन उद्देश्य ये था पंचायती राज को सुदृढ़ बनाने के लिए, तो आप इसको ध्यान रखें, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाते हैं? चौबीस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ये संविधान में लागू कर दिया गया था पंचायती राज के बारे में, तो इसे आप ध्यान रखें, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया, किस अनुच्छेद के तहत नगर पालिकाओं में आरक्षण संबंधी प्रावधान किया गया है? तो किसके तहत किया गया है? अनुच्छेद दो सौ बयालीस डब्ल्यू के। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? मद्रास के अंदर, जो वर्तमान में क्या है? चेन्नई। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स ये था पार्ट नंबर चौदह, शायद चौदह या पंद्रह जो भी हो। तो आई होप आपने सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस अच्छे से की होगी और सारे क्वेश्चन इसी तरह से आपको मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स आप एक, एक बात कमेंट करके ज़रूर बताएँ, अगर आप चाहेंगे तो मैं क्वेश्चन को इस तरह से आपके सामने पेश कर सकता हूँ, वरना मैं टाइप कर सकता हूँ, क्योंकि आप सभी जानते हैं टाइप करने में थोड़ा टाइम लगेगा, और अगर इस तरह मुझे करना है तो इस तरह मैं जल्दी से जल्दी क्वेश्चन आपके सामने ला सकता हूँ। अब आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।